तो अगर आप ढूंढ रहे हैं इस गर्मी बहुत ही टेस्टी और बहुत ही आसान सा dessert तो आज की रेसिपी है बिल्कुल आपके लिए। तो चलिए जल्दी से वीडियो को आगे बढ़ाते हैं और देखते हैं इस यमी टेस्टी dessert को हमको रेडी कैसे करना है। तो सबसे पहले हम ले लेंगे एक खाली कटोरी या गिलास और इसमें एक चम्मच ऐड कर देंगे सब्जी सीड्स के, यानी कि चिया सीड के, और उसके बाद इसमें ऐड करेंगे एक छोटा गिलास दूध का और इसको अच्छे से मिक्स करके साइड रख देंगे फूलने के लिए। और उसके बाद एक कोई भी बर्तन आप गैस में रख लीजिए और उसमें हमें ऐड कर देना है एक लीटर दूध। तो यहाँ मैं ले रही हूँ फुल क्रीम अमूल दूध। अब आप कोई भी दूध ले सकते हैं, आप काउ मिल्क भी ले सकते हैं, आप टोन पसंद करते हैं तो आप टोन भी ले सकते हैं। और उसके बाद इसमें ऐड कर दिया है मैंने एक गिलास पानी और अब इसको उबाल आने देंगे स्लो में। तो जब तक दूध में उबाल आ रही है हम आगे की चीज़ें कर लेंगे, बहुत झटपट बन जाता है ये। अब जो ये सारी चीज़ें मैं कर रही हूँ ये सब ऑप्शनल है, आप चाहे तो इसमें चिया सीड ना भी सोक करें या आप चाहे तो मेरी तरह इसमें ड्राई फ्रूट्स ना भी कट करें। सभी कुछ उसे हम जो फालूदा इंस्टेंट वाला बना रहे हैं उसमें सब कुछ रहता है, तो लेकिन ये थोड़ी थोड़ी ज़्यादा ऐड कर देते हैं तो उससे dessert और भी ज़्यादा यमी और टेस्टी लगने लगता है। उसके बाद अपने मनपसंद ड्राई फ्रूट्स को आपको कट कर लेना है। यहाँ मैंने तीन तरह के लिए हैं, काजू, बादाम और किशमिश, और इन सभी को किशमिश को छोड़कर काजू और बादाम को मैंने कट कर लिया है। और उसके बाद अब हमें इसमें ऐड कर देना है जो हम इसमें फालूदा ऐड करेंगे। तो ये फालूदा का पैकेट इसमें पूरा एक पैकेट ऐड कर देना है। जिस हिसाब से इसमें लिखा था एक लीटर दूध लेने के लिए, मैंने उसी हिसाब से ले लिया है। और आप किसी भी कंपनी का पैकेट ले सकते हैं। यहाँ फ्लेवर मैंने रोज़ वाला लिया, इससे पहले जो ईद में मैंने बनाया था वो मैंने पिस्ता वाला बनाया था और आज मैं रोज़ वाला बना रही हूँ। तो इस पूरे पैकेट को हमें दूध में एक साथ ही ऐड कर देना होता है और इतनी देर में दूध में उबाल आ गया था। तो अब हम इसको ऐड कर देंगे दूध में। और उसके बाद अब हम इसमें जो हम ऊपर से गार्निश करेंगे, कोई भी एक ड्राई, मैं इसमें फ्रूट्स भी ले रही हूँ, तो यहाँ मैं कट कर लूँगी अनार को। तो सबसे पहले हमें अनार को कट कर लेना है। तो एक अनार को मैंने अच्छे से छील लिया, सारे दाने मैंने निकाल लिए और ये dessert जो है 20 मिनट के कम समय बन के रेडी हो जाएगा। अच्छा, तो आप अगर कुछ जैसे ये सारी चीज़ ड्राई फ्रूट्स पहले से कट किया है या फ्रूट्स आप जो भी ले रहे हैं, आप इसमें ग्रेप्स भी ले सकते हैं, आप इसमें छोटे छोटे बाइट करके एप्पल भी ऐड कर सकते हैं। आप इसमें अब मैंगो का सीज़न आ गया है तो मैंगो भी ऐड कर सकते हैं। मैंने अनार ऐड कर रही हूँ और उसके बाद अनार को भी साइड रख दीजिए और अब हम इसमें चिया सीड को ऐड कर देंगे। तो अब हमें फालूदा में चिया सीड को ऐड कर देना। स्पून की मदद से पर एक बार चला लीजिएगा ताकि जो चिया सीड नीचे बैठ गए हों दूध में वो अच्छे से मिक्स हो जाएँ। और उसके बाद अच्छे से मिक्स करिए और ये अब बिल्कुल बनने वाला है, बहुत जल्दी बन जाता है ये dessert. और उसके बाद इसमें ऐड कर देना ड्राई फ्रूट्स जो हमने कट किए थे उन तीनों चीज़ों को इसमें ऐड कर दीजिए, इसको चलाते रहिए। अब बस ये गाढ़ा हमें करना है, तो इस टाइम जब आप इसको गाढ़ा करेंगे तो गैस को तेज़ कर लीजिएगा गाढ़ा करने के लिए। तो पाँच मिनट के आसपास हो गया इसको चलाते हुए, ये बहुत अच्छे से गाढ़ा हो गया, आप देख सकते हैं गैस तेज़ है और अब ये बिल्कुल रेडी हो चुका है। क्योंकि जब हम गैस बंद कर दें तो उसके बाद भी ये जब ठंडा होता है तो थोड़ा और ज़्यादा गाढ़ा हो जाता है। गैस बंद कर दीजिए, तले में जो भी बर्तन में लग गया हो आसपास उसको अच्छे से चम्मच की मदद से अच्छे से कुरेच दीजिए उसको पूरा और बस इसको ठंडा होने के लिए रख दीजिए। अब आप इसको सर्व कर सकते हैं और ये ठंडा या गर्म, आप सर्दियों में इसको गर्म इंजॉय कर सकते हैं। अभी गर्मी है तो आप इसको ठंडा ठंडा चिल्ड एकदम इंजॉय करें। किसी भी कटोरी, गिलास या आइसक्रीम बाउल में आप इसको सर्व कर सकते हैं। चलिए देखते हैं हम इसको कितने तरीके से सर्व कर सकते हैं। तो जब ये ठंडा हो गया है, मैंने फ्रिज में नहीं रखा था उस टाइम, इसको ऐसे ही ठंडा होने दिया है। 20 से 30 मिनट में ये ठंडा हो गया था और उसके बाद सबसे पहले मैं इसको सर्व करी हूँ गिलास में। तो आप इसको अपने मनपसंद किसी भी चीज़ में सर्व कर सकते हैं। तो यहाँ मैं आपको दो गिलास में सर्व करके दिखा रही हूँ। ये रोज़ का फ्लेवर था, रूह अफ़ज़ा वाला फ्लेवर है। तो हमें इसमें ऐड कर देना है, गिलास भर दीजिए। उसके बाद इसमें कुछ अनार जो हमने छीले थे उसको ऐड कर देना है। साथ ही आप इसमें रूह अफ़ज़ा ऐड कर दीजिए अगर आपके पास है। गर्मियों में तो रूह अफ़ज़ा होता ही है हमारे घर में मोस्टली, बहुत अच्छा ड्रिंक होता है रूह अफ़ज़ा, तो इसमें रूह अफ़ज़ा ऐड करिए और साथ ही रोज़ पेटल ऐड कर दीजिए अगर आपके पास है तो। और ये बहुत अच्छा सा dessert बन के हो गया रेडी। अब हम इसको कटोरियों में भी सर्व कर लेंगे, यानी कि आप गिलास में, कटोरी में, आइसक्रीम बाउल में किसी भी तरीके से इसको सर्व कर सकते हैं। इस तरीके से हमें दो कटोरियाँ ले लेना है, उसमें ऐड कर दीजिए। साथ ही इसमें फिर से आप अनार के दाने ऐड करिए और रूह अफ़ज़ा ऐड करिए, फिर हम रोज़ पेटल्स इसमें ऐड कर देंगे। इस तरीके से ये भी हो गया है सब। और उसके बाद एक बहुत ही अच्छे और आप इसको करते हैं बिल्कुल इंटरेस्टिंग तरीके से, यानी कि लास्ट वाला जो ये है ना, बहुत ही आप देखेंगे मज़ा ही आ जाएगा। तो दो आइसक्रीम बाउल ले लीजिए आप, उसमें भी ऐड कर दीजिए और ज़्यादा मत भरिएगा वरना जब हम इसमें आइसक्रीम रखेंगे ना तो ये गिरने का डर रहेगा। तो बिल्कुल भी वेस्ट ना करें भाई, बनाने में मेहनत लगती है और खाने में बहुत ज़्यादा टेस्टी है, वेस्ट क्या करना है, हम आराम से खाएंगे। और इसके बाद भी सर्व करने के बाद भी बहुत सारा रखा था बर्तन पे, यानी कि आप बहुत आराम से आठ से दस कटोरियाँ, बारह कटोरी के आसपास इसमें रेडी कर सकते हो। और फिर इसमें आइसक्रीम ऐड करिए, साथ ही थोड़ा सा आप चाहे तो फिर से अनार ऐड कर सकते हैं, आप कोई ड्राई फ्रूट्स भी ऐड कर सकते हैं, रूह अफ़ज़ा ऐड करिए, रोज़ पेटल्स ऐड करिए। और इस तरीके से हम इस सिंपल से फालूदे को बहुत ही इंटरेस्टिंग तरीके से सर्व कर सकते हैं, खा सकते हैं, इंजॉय कर सकते हैं। खुद भी खाइए, बच्चों को भी खिलाइए, क्योंकि इसमें दूध है और हमें थोड़ा-थोड़ा खाना है। साथ ही बच्चे तो आइसक्रीम की जिद करते ही हैं गर्मियों में, तो आप इस तरीके से उनको आइसक्रीम के साथ इसको दे सकते हैं। तो बहुत ही यम्मी, बहुत ही टेस्टी, एक ही ingredient से बन जाता है, सिर्फ दूध की हमें ज़रूरत है। बाकी आप चाहें तो ड्राई फ्रूट्स या चिया सीड वगैरह ना इसमें ऐड करिए, ऐसे ही बहुत अच्छा लगता है। तो ज़रूर ट्राई करिएगा। रेसिपी पसंद आई है तो प्लीज़ लाइक करिएगा। Thank you so much मेरे साथ जुड़े रहने के लिए। फिर से आऊँगी बहुत अच्छी रेसिपी के साथ। Bye bye.